साइकिल इसे इंग्लिश में बाइसिकल कहते हैं। फटफटिया इसे इंग्लिश में मोटरसाइकिल कहते हैं। बैलगाड़ी इसे इंग्लिश में बुलक कार्ट कहते हैं। ऑटो रिक्शा इसे इंग्लिश में ऑटो रिक्शा ही कहते हैं। तीन पहिया साइकिल इसे इंग्लिश में ट्राइसिकल कहते हैं। साइकिल रिक्शा इसे इंग्लिश में साइकिल रिक्शा या पेडिकेब कहते हैं। और इस तरह की दिखने वाली साइकिल इसे इंग्लिश में यूनिसाइकिल कहते हैं। यात्री बस इसे इंग्लिश में बस ही कहते हैं। छोटी बस इसे इंग्लिश में मिनी बस कहते हैं। और इस तरह की बस इसे इंग्लिश में स्कूल बस कहते हैं। और इस तरह की दिखने वाली बस इसे इंग्लिश में ट्रॉली बस कहते हैं। रोगी वाहन इसे इंग्लिश में एंबुलेंस कहते हैं। दमकल गाड़ी इसे इंग्लिश में फायर ट्रक या फायर इंजन कहते हैं। रेलगाड़ी इसे इंग्लिश में ट्रेन कहते हैं। मालगाड़ी इसे इंग्लिश में फ्रेट ट्रेन कहते हैं। भूमिगत रेलगाड़ी इसे इंग्लिश में सबवे ट्रेन कहते हैं। और इस तरह की ट्रेन इसे इंग्लिश में स्ट्रीम ट्रेन कहते हैं। मोटर गाड़ी इसे इंग्लिश में कार कहते हैं। पुलिस गाड़ी इसे इंग्लिश में पुलिस कार कहते हैं। और इस तरह की कार इसे इंग्लिश में स्पोर्ट्स कार कहते हैं। और इसे इंग्लिश में वैन कहते हैं। और इस तरह की वैन इसे इंग्लिश में कैंपर वैन कहते हैं। जीप गाड़ी इसे इंग्लिश में जीप कहते हैं। इस तरह का स्कूटर इसे इंग्लिश में किक स्कूटर या पुश स्कूटर कहते हैं। और इस स्कूटर को इंग्लिश में मोटर स्कूटर कहते हैं। और इस गाड़ी को इंग्लिश में केबल कार कहते हैं। और इस गाड़ी को इंग्लिश में रेसिंग कार कहते हैं। नाव या कश्ती इसे इंग्लिश में बोट कहते हैं। जहाज़ इसे इंग्लिश में शिप कहते हैं। हवाई जहाज़ इसे इंग्लिश में एरोप्लेन कहते हैं। छोटा हवाई जहाज़ इसे इंग्लिश में हेलीकॉप्टर या चॉपर कहते हैं। अंतरिक्ष यान इसे इंग्लिश में स्पेस क्राफ्ट कहते हैं और इसे इंग्लिश में ट्रक कहते हैं। और इस तरह का ट्रक इसे इंग्लिश में डंपर ट्रक कहते हैं। और इस तरह का ट्रक इसे इंग्लिश में फोर्कलिफ्ट ट्रक कहते हैं। और इस ट्रक को इंग्लिश में पिकअप ट्रक कहते हैं। और इस तरह के ट्रक को इंग्लिश में क्रेन ट्रक कहते हैं। और कचरे का ट्रक इसे इंग्लिश में गार्बेज ट्रक कहते हैं। इसे इंग्लिश में ट्रैक्टर ही कहते हैं। और इस तरह के ट्रक को इंग्लिश में फ्यूल या गैस या टैंक ट्रक कहते हैं। टैक्सी इसे इंग्लिश में टैक्सी या कैब कहते हैं। बुलडोज़र इसे इंग्लिश में बुलडोज़र ही कहते हैं। और इसे इंग्लिश में स्ट्रीम रोलर कहते हैं। घोड़ा गाड़ी इसे इंग्लिश में हॉर्स ड्रॉन कैरेज कहते हैं। ऊँट गाड़ी इसे इंग्लिश में कैमल कार्ट कहते हैं। बच्चा गाड़ी इसे इंग्लिश में बेबी कैरेज कहते हैं।